नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज का जो ट्यूटोरियल हम लेके आया है, एक सब्सक्राइबर का क्वेश्चन है, जैसे कि हम एक फोर फोर लूप बजा रहा है, कोई एक फोर फोर लूप चल रहा है, वो क्या हम थ्री फोर में कर सकते हैं? तो इसका जवाब में हमारा आंसर है नहीं कर सकता है। और अगर करना चाहते हो तो उसके लिए क्या फंडा आप लोगों को यूज़ करना पड़ेगा। जैसे कि ये एक फोर फोर टेम्पो है, ठीक है, अगर हम लोग बजाएंगे हम लोग सुनेंगे वन टू थ्री फोर और टाइम सिग्नेचर भी फोर बाई फोर है। वन ट्वेंटी टेम्पो में अगर हम क्लिक ऑन कर देंगे तो वन ट्वेंटी में ही बजेगा, चल रहा है, मतलब वन टू थ्री फोर। तो ये जगह पर हम लोग मतलब ये जगह रख के हम इसको अगर थ्री फोर कर देंगे तो ये मिलेगा नहीं, एकदम हंड्रेड परसेंट मिलेगा नहीं। तो किस लिए नहीं मिलेगा? क्योंकि एक फोर फोर का जो नेचर होता है, जो जैसे कि वन टू थ्री फोर करके जो बजा रहा है, उसका किक, उसका स्नेयर, उसका हाई एट, उसका टॉम्स, उसका जितना सारा पार्ट रहता है, तो उसका हिसाब से फोर फोर का एक नेचर में चलता है। तो अभी हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, अगर इसको करना ही चाहते हो तो हम लोग काट करके अलग-अलग करके साउंड्स ले सकते हैं। तो जैसे कि आप लोगों को हम बोलना चाहते हैं, तो इसमें एक किक है, एक स्नेयर है, इसको डबल क्लिक करो, कोई दिक्कत नहीं है। इसको डबल क्लिक करके इसको पहले थोड़ा सा जूम कर लो, ठीक है ना। जूम करके इधर काटर कटिंग टूल जो है, इधर तो कटिंग टूल मिलेगा नहीं, बेसिकली इसको थोड़ा सा जूम कर लो, सबसे अच्छा यही होगा। इसको थोड़ा सा जूम कर लो और जो जगह से हम लोग हम लोग काट करना चाहते हैं तो इसको पहले स्नैप को ऑफ कर दो, एक नंबर। तो ये कौन सा टोन है पहले देखना चाहिए। जैसे कि ये हमको लग रहा है ये जो जगह पर हम कर्सर को रखा है ये टोन है किक का, एकदम हंड्रेड परसेंट नहीं, ये स्नेयर का है। और एक किक ये ये वाला किक होगा शायद, नहीं ये किक है, हाँ ये वाला किक है, ये वाला स्नेयर है, ठीक है। और उसका साथ साथ जो परकशन बजा हुआ है तो उसको भी थोड़ा सा अलग अलग करके काटना पड़ेगा। तो कैसे हम काटे इसको, थोड़ा सा इसको जूम करते हैं, जूम करते करते लास्ट लेवल तक जो जगह पर कोई साउंड्स है नहीं, जैसे कि हम लोग इतना बड़ा कर दिया है, ठीक है। देखिए ये जगह पर जो हमको लग रहा है अगर हम इस जगह पर काटे तो ठीक है, ये, ये थोड़ा सा मतलब जो जगह पर लाइन टच है, मतलब लाइन ठीक से है, उसके हिसाब से हम लोग वो जगह पर जूम करके, मैक्सिमम जूम करके हम लोग काट सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये नॉर्मली इधर बोल रहा है, नहीं तो इधर बोल रहा है। यूज़ क्वांटाइज, इसको भी हम ऑफ कर देते हैं। एक्चुअली स्नैप तो ऑफ ही है, ये भी स्नैप को ऑफ कर देते हैं। जो जगह पर हम लोग काटना चाहे तो वो जगह पर हम लोग काट सकते हैं। और ये जीरो क्रॉसिंग बोल रहा है, snap to zero crossing. Snap to zero crossing का ट्यूटोरियल हम दिया है, थोड़ा एक बार देख लीजिएगा। तो देखिए ये जगह पर थोड़ा सा साउंड्स कम है तो इसको काटेंगे, एक नंबर। दो नंबर क्या है, उल, उल्टा साइड में वो जगह पर जाएंगे जो जगह पर कंप्लीट कर रहा है, ये जगह पर जाएंगे, इधर जाके हम लोग थोड़ा सा इधर भी काट लेंगे। तो ये हो गया एक पोर्शन। तो इसको थोड़ा सा अलग करके हम लोग नीचे में रख देंगे। तो ये थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, ऑल्ट प्रेस करके नीचे ट्रैक में डाल देंगे। तो ये एक निकल के आ गया, एक किक हो गया। इसको, इसको म्यूट करके रखते हैं। ऐसे करके हम बहुत सारा टोन्स ले लेंगे। जैसे कि इसको भी, ये, ये भी स्नेयर है, ये भी स्नेयर है, इसको भी काटेंगे। इसको थोड़ा सा जब भी, जब भी काटना पड़ेगा, जब आप लोग काटोगे तो एकदम जगह से काटना सबसे अच्छा होगा। मतलब जो जगह पर कोई भी साउंड्स है नहीं, एकदम डायरेक्टली आप लोग उधर जाके काटो। और अगर सॉरी कोई भी जगह पर अगर हम लोग साउंड को काटे तो ये जगह पर साउंड ऑलरेडी है। अगर ये जगह पर हम लोग साउंड को काटे तो देखिए नॉर्मली इसको अगर हम लोग जूम करेंगे तो ये जगह पर ऑलरेडी साउंड है, तो ये जगह पर किच करके आवाज़ आएगा। तो इसीलिए जो जगह पर साउंड्स एकदम नहीं है वही जगह पर काटना ठीक है। इसको फिर से जूम आउट कर लेंगे, फिर ऑल्ट प्रेस करके इसको भी नीचे कर लेंगे। सॉरी, तो ये हो गया। तो इसको हम लोग 3/4 में सजाएंगे। मतलब हम थोड़ा सा आप लोगों को आ, बोल दे रहे हैं जैसे कैसे ये करते हैं उसका हिसाब से साउंड्स को अलग करके हम ले लिया है। तो इसको हम लोगों को 3/4 में करना चाहिए। जैसे कि एक किक हो गया, एक स्नेयर हो गया। जैसे कि हम लोग कर सकते ढिक टक टक ढिक टक टक ऐसा भी कर सकते हैं। तो इसका हिसाब से पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको 3/4 कर देंगे। 3/4 हो गया। अभी ये दो का अंदर इसको रखना पड़ेगा। जैसे कि पहले ढिक हो गया, इसको इधर एक होगा और इधर एक होगा, एकदम सिंपल सा। इसको स्नैप को ऑन कर देते हैं, इसको बार बार नहीं है बीट कर देते हैं। एक, एक नंबर बीट में ये हो गया, दो नंबर बीट में ये हो गया। तो इसको भी हम लोग थोड़ा क्या करेंगे, इसको ग्लू कर देंगे। ग्लू करके हम लोग एक सजा लेंगे और लास्ट तक ग्लू करना चाहिए। जैसे कि इधर थोड़ा सा पेंसिल काट के इतना दूर तक कर लेंगे और इसको ग्लू कर देंगे। हो गया। तो ये एक बार का हो गया। तो इसको हम लोग अगर डबल करेंगे, कंट्रोल, कंट्रोल डी करेंगे, इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल डी, तो, तो क्या होगा, इतना दूर तक हम लोग 120 बीपीएम में 3/4 में इसको प्ले कर सकते हैं। इसको अगर सोलो करके प्ले करेंगे तो देखते हैं, तो हम लोग वही जगह से लिए हैं। ये पर्टिकुलर जो लूप चल रहा है ये लूप से ही हम लोग लिए हैं। तो अभी क्या हो रहा है, ये जो जगह है ना, ठीक जगह, जैसे कि हम लोगों को ये लग रहा है क्या, ये सभी को समझ में आ जाएगा जै जो हम लोग थोड़ा काट के किया है। तो इसको फेड आउट करना पड़ेगा, फेड इन और फेड आउट करना पड़ेगा। तो इसको जब डबल क्लिक करेंगे तो इसमें अगर हम लोग जाएंगे तो ये पर्टिकुलर जो जगह है सभी को फेड आउट करना पड़ेगा।
ऐसा ऐसा करके फेड आउट जितना करेंगे तो क्या होगा, स्मूथनेस रहेगा, साउंड का एक स्मूथनेस हो जाएगा। तो इसको डिलीट करके फिर इसको सिलेक्ट करके इसको कंट्रोल डी कर देते हैं। तो अभी चलाते हैं, सिंपल सा, एकदम सिंपल सा बज रहा है। इस टाइप का बहुत सारा लूप्स मिलता है। जैसे कि अगर आप लोग देखोगे तो सर्च करके देखोगे तो फ्री में बहुत सारा वन वन शॉट मिलता है, तो काटने का भी ज़रूरत नहीं नहीं पड़ेगा। मगर हाँ ठीक है, कोई लूप आप लोगों को पसंद हो रहा है तो उसका हिसाब से आप लोग कोई भी लूप चूज़ करके उसको काट के कर सकते हो। मगर इस टाइप का ही अगर करना चाहते हो तो ठीक है, कोई एक देखो फ्री फ्री वाला कुछ लूप है कि नहीं है। अगर कॉपीराइट फ्री वाला कोई लूप होगा तो उसको एक स्नेयर ले लो, एक ड्रम ले लो, एक किक ले लो, एक टॉम्स ले लो, एक हाई ले लो, अपना हिसाब से सजा लो, बैठा बैठा के वो एकदम जगह जगह में बैठ बैठा के समझा दो, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा काम कर सकता हो। ये हो गया एक मतलब एक आंसर क्वेश्चन का, जो क्वेश्चन किया है उसके हिसाब से हम आंसर दिए हैं। फोर फोर से हम थ्री फोर कर, कैसे कर सकते हैं। और एक बहुत अच्छा चीज़ हम दिखाएंगे, जैसे कि फोर फोर का लूप चलेगा और हम लोग स्विंग कर देंगे, जैसे कि हम लोग ग्रूविंग करेंगे, वो एबल्टन में हम लोग करके दिखाएंगे। ग्रूविंग करके हम लोग सिक्स एट कर सकते हैं। जैसे कि हो रहा है क्या, मतलब टिक टक टिक टिक टक टिक टिक टक टिक ऐसा चल रहा है, तो फोर फोर सोल सोल बीट जो हो रहा है ढिक टक टक ऐसा टाइप का चल रहा है, तो वो हो जाएगा ढिक टक ढिक टक ऐसा टाइप का हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं कि सफलिंग करके हम लोग ग्रूविंग कर देंगे। और इस ये मिडी में भी है, मिडी में भी पॉसिबल है, मिडी में भी पॉसिबल कैसे पॉसिबल है, थोड़ा सा हम टच कर देते हैं। अगर कोई हम लोग मिडी डाटा लेंगे, कोई भी अगर मिडी डाटा इधर हम लोग काट लेंगे, ठीक है, काट लिया, ये मिडी डाटा इतना दूर तक काट लिया और इसका अंदर कुछ भी डेटा हम लोग डाल देते हैं, इसको लगाते हैं, इसको लगाते हैं, इसको लगाते हैं, ऐसा लगाते हैं, ऐसा लगाते हैं, ऐसा करके लगा दिया। अभी क्या है, पर्टिकुलर जो मिडी डेटा है इसका अंदर हम लोग इसको ग्रूविंग कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, इसको राइट क्लिक करके जब हम लोग क्वांटाइज में जाएंगे, मिडी के अंदर जो क्वांटाइज, क्वांटाइज के अंदर हम लोग अगर जाएंगे तो इधर से भी जा सकते हैं, ओवर क्वांटाइज ये नहीं है, इधर से भी हम लोग क्वांटाइज का ऑप्शन में जा सकते हैं। क्यूब मारने से क्वांटाइज होता है, मगर क्वांटाइज सेटअप में हम लोग जब जाएंगे तो इधर आप लोगों को मिलेगा, जैसे कि इसका किस टाइप का क्वांटाइज हम लोग करना करना चाहते हैं। उसके बाद देखिए ये रैंडम क्वांटाइज, ये नॉन नॉन क्वांटाइज, ये है स्ट्रेच बोल से बोल के एक होता है, तो इस टाइप का होता है। और cubase में ये तो Nuendo में हम कर रहे हैं, और cubase में अगर जाओगे तो उसमें आप लोगों को ये भी मिलेगा, सफलिंग भी मिलेगा, जैसे कि ग्रूविंग करके हम लोग कैसे इसको चेंज कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा लगेगा, थोड़ा चेंज होके फोर फोर बीट सिक्स एट में लगेगा सुनने में, स्विंग जो बोलते हैं वो इधर भी है, इधर भी ऐसा करके अगर स्विंग कर देंगे तो ये थोड़ा सा टोन चेंज हो जाएगा, मतलब इसका पैटर्न थोड़ा टोन नहीं, पैटर्न चेंज हो जाएगा।
वन बाई सिक्सटीन क्वांटाइज में अगर 87 परसेंट स्विंग करेंगे, नहीं तो आ, कोई भी 79, 80 परसेंट, फिफ्टी परसेंट कोई भी करेंगे, इसका थोड़ा पैटर्न चेंज हो जाएगा। और इसका में मैग्नेटिक एरिया भी है। मैग्नेटिक एरिया मतलब क्या है, ये जो देखिए, ये जो ये जो पिक्चर चेंज हो रहा है ना अंदर का, ये पिक्चर चेंज हो रहा है मतलब वो जगह पर मैग्नेटिक एरिया, वो जगह पर उसका एरिया है। मैग्नेटिक हो सकता क्या है, मतलब ये जो जो जगह पर किक बजना चाहिए था वो जगह पर बजेगा नहीं, पहले आगे बजेगा नहीं तो पड़े बाद में बजेगा। इतना फ्रैक्शन मिली सेकेंड, इतना माइक्रो सेकेंड मिली सेकेंड बाद बजेगा, आप लोगों को लगेगा ये तो बीट में है, मतलब आप लोग डाउट में पड़ जाओगे, डाउट में पड़ जाओगे, मतलब ये क्या बीट में हुआ है ना नहीं हुआ है। थोड़ा सा एक बार देख लेते हो तो क्लिक में हुआ है कि नहीं, मगर क्लिक में ही चल रहा है सब कुछ। तो ये होता है मैग्नेटिक एरिया। तो ये मैग्नेटिक एरिया भी हम लोग सेट कर सकते हैं। ये तो मिडी का चैप्टर है, cubase में हम समझाएंगे। बेसिकली आज का जो चैप्टर था ये ये वाला चैप्टर था, थ्री फोर बीट को, फोर फोर बीट को कैसे हम लोग थ्री फोर में करें, ये आ, ये कर दिया। आप लोग थोड़ा ट्राई करके देखिए, हमको लगता है इसमें आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। Thank you दोस्तों, thank you for watching this channel. और आप लोगों का प्यार से थोड़ा थोड़ा करके बढ़ रहा है, मतलब थोड़ा थोड़ा करके सब्सक्राइबर का वॉल्यूम बढ़ रहा है, और इसलिए हम सभी को हमारा मतलब क्या बोलते हैं, मतलब आप, आप लोगों का सभी का आशीर्वाद से ऐसा हो रहा है। तो जो हमारा चैनल में नया है, please subscribe my channel and share the video link, जैसे कि ये थोड़ा सा फैल जाए। और हम कोशिश कर रहे हैं, बहुत बहुत आइटम दे के कोशिश कर रहे हैं, जैसे कि आप लोग अपना खुद बनाओ, कोई कोई भी कंपोजिशन खुद बनाओ। और mixing mastering का तो दिया भी है, और भी टच करेंगे और भी बोलेंगे, क्योंकि जो जो गाना अभी मिक्स करके हमारा एक गाना बहुत अच्छा पॉपुलर हुआ है, हम एक बार दिया भी था, स्पॉटिफाई में चल रहा चल रहा था, तो अभी थोड़ा सा थ्री वीक्स उसका एकदम टॉप पोजीशन में था, number one, number two, number three का अंदर ही घूम रहा था। तो पिया मोरे बोल के हम एक चैनल में दिया है, तो उसका जो मिक्सिंग हमने कैसे किया है उसके ऊपर थोड़ा सा एक सेशन चालू करेंगे। जैसे कि एक दो चैप्टर में होगा नहीं, दो तीन चैप्टर लगेगा, और उसमें अलग से एक सेशन ही रहेगा। जैसे कि इस टाइप का गाना हम ये गाना का जो अरेंजमेंट था इसका मिक्सिंग का मिक्सिंग हमें ऐसे किया है, उसमें क्या क्या प्लगइन्स लगाया है, कितना परसेंटेज लगाया है। क्योंकि आ, बहुत सारे लोग ये भी हमको पूछता है, सर आपका कौन, आप कौन सा प्लगइन्स में किया है? हम जब उसको बोलते हैं वेव्स में किया है, सपोज बोल दिया, तो वो तो हमारा पास है, वो बोलता है वो तो हमारा पास है, तो हो सकता है आपका पास है, मगर कितना परसेंटेज आप दोगे, सभी का पास सब कुछ है, कितना परसेंटेज लगाओगे, यही तो मेन चीज़ है। तो हम एक EQ करेंगे, आप एक EQ करेंगे, थोड़ा सा डिफरेंस अगर होगा तो किस लिए हो रहा है, हम हाई फ्रीक्वेंसी को बढ़ा है ना, मीट को बढ़ा है ना, कौन सा बैंड को हम थोड़ा सा चेंज किया है, तो यही थोड़ा सीखने का है और कुछ नहीं है। बेसिकली सभी का पास सब टाइप का अलग अलग टाइप का जो जो होता है mixing mastering के लिए जितना सारा पैकेज होता है, बंडल होता है, सभी का पास है, हम देखा है, मगर कैसे ऑपरेट करते हैं वो जानते नहीं है।
तो इसीलिए हम इतना ज़्यादा, मतलब हमारा चैनल में आठ सौ, एट हंड्रेड का ऊपर वीडियो है, इतना ज़्यादा वीडियो दे रहा है, एक एक करके सिंगल सिंगल करके दे रहा है, जैसे कि आप थोड़ा समझ पाओ। और उस टाइम में काम करने का टाइम पर आप लोग इसमें ऐसा टाइप का फ्रीक्वेंसी होना चाहिए, उसमें ऐसा टाइप का, तभी तो एक क्वालिटी वाला सुनने में लगेगा ना। तो इसीलिए आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं, हमको बहुत खुशी हो रहा है, हम, हम भी कोशिश कर रहे हैं आप लोगों को अलग अलग करके देने का। तो थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. Next में हम दूसरा टॉपिक लेके आएंगे। Thank you.